Hey guys, welcome back. Last video में हम एरर्स को कैसे सॉल्व करते हैं इन जनरल वो देखा था। जैसे हमने सिंटेक्स एरर के बारे में देखा था और सिंटेक्स एरर को कैसे सॉल्व करते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताया था मैंने। और आप अगर उस प्रोसीजर से सिंटेक्स एरर को सॉल्व किए तो 100% आपका सिंटेक्स एरर सॉल्व हो जाएगा। और मैं एक और चीज़ बताता हूँ, एरर हमारे Python में दो तरीके के होते हैं, एक तो कंपाइल टाइम एरर और एक होते हैं run time error. Last video में जो हमने सिंटेक्स एरर देखा था वो होता है कंपाइल टाइम एरर, और सिंटेक्स एरर को छोड़ के जितने भी एरर बचते हैं वो सारे होते हैं Runtime error, पर दोनों ही एरर होते हैं। तो अब हम इस वीडियो से बात करेंगे रन टाइम एरर्स के बारे में। रन टाइम एरर क्या होते हैं और हम उसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कोड लिखा है चार लाइन का, और चार लाइन का कोड में सबसे पहले लिखा हूँ a is equal to one, int one है ये, और हम मैंने सेकंड लाइन में लिखा है b is equal to string one, और उसके बाद मैंने प्रिंट स्टेटमेंट लगाया और, और फ्लोट को कन्वर्ट किया है इंट में, और उसके बाद मैंने प्रिंट ए प्लस बी किया है। ओके, तो आप इसमें गैस कीजिए इसमें कौन सी एरर आएगी। तो मैं इसे सेव करके रन करता हूँ। तो ये देखिए हमारे पास सिंटेक्स एरर आई है, और वो भी लाइन 56 में। लाइन 56 क्या है? लाइन 56 हमारा ये वाला लाइन है और इसमें हमारा सिंटेक्स एरर आया। तो सबसे पहले आप अगर इसे देखें तो आप इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होंगे कि हमने इसमें तो ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है जिसमें सिंटेक्स एरर आए। तो आप अगर इस एरो को देखें तो ये एरो दिखा रहा है हमारा प्रिंट स्टेटमेंट में एरर है। प्रिंट स्टेटमेंट में एरर है मतलब हमारा Python कई बार ये बताना चाहता है कि हमारा एरर इस एरिया में आया है, इसमें नहीं आया है, हमारा इस एरिया में आया है। तो हम अगर इसके ऊपर देखें तो हमने प्रिंट स्टेटमेंट को ओपन तो किया है लेकिन हम प्रिंट स्टेटमेंट को बंद नहीं किया। तो अगर मैं इसे बंद किया और मैं अब इसे सेव करके अगर रन किया तो हमारे पास अब एरर नहीं आएगी, क्योंकि क्योंकि हमारा अब एरर सॉल्व हो चुका है। उस समय हमारा एरर इसलिए आ रहा था क्योंकि Python समझ रहा था कि हमारा प्रिंट स्टेटमेंट, जो कि ये वाला स्टेटमेंट है, ये वाला स्टेटमेंट कंप्लीट नहीं हुआ है, और इसको ब्रैकेट ख़त्म करने से पहले हम यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट और एक बार लिख दिया, तो हमारा Python इसी को एरर समझ रहा था। अब हम अगर इसे सेव करके रन किए तो ये देखिए हमारे पास फिर से एक एरर आया है, और इस बार भी लाइन 56 में एरर आया है, लेकिन इस बार हमारा टाइप एरर आया है। तो मैं यही चीज़ आपको बताना चाहता था कि Python में सबसे पहले अगर कंपाइलर चेक करता है तो वो सिंटेक्स एरर को चेक करता है। सिंटेक्स एरर मतलब कंपाइल टाइम एरर। अगर हमारा Python को पता चला कि हमारा सिंटेक्स एरर कुछ भी नहीं है, हमारा ये वाला लाइन में सिंटेक्स एरर अब नहीं है, हमारे ये लाइन में भी सिंटेक्स एरर कोई सा नहीं है, हमारे इस लाइन में भी और इस लाइन में भी कोई सिंटेक्स एरर नहीं है, तो अब हमारा Python Runtime error को चेक करता है कि हमारा python में Runtime error तो नहीं है। तो अभी हमारे को Runtime error मिला है, Runtime error है टाइप एरर। और अगर आपको Runtime error भी मिलता है तो सबसे पहले आप उसका फाइल नेम चेक कीजिए और उसके बाद लाइन चेक कीजिए और उसके बाद आपको लाइन यहाँ पे मिल जाएगी कि कौन से लाइन में आपका एरर आया। और उसके बाद यहाँ पे टाइप एरर का ये मैसेज पढ़िए। मैसेज क्या लिखा हुआ है, unsupported operand types for plus int and string. इसका मतलब क्या हुआ, हमारा Python इंट और स्ट्रिंग में प्लस ऑपरेशन असाइन नहीं कर सकता। तो हमने यहाँ पे ए लिया है इंट में और बी लिया है स्ट्रिंग में और हम इसे प्लस कर रहे हैं। तो हमारा Python ये बोल रहा है कि हमें या तो स्ट्रिंग को कन्वर्ट कीजिए इंट में और या तो इंट को कन्वर्ट कीजिए स्ट्रिंग में, तब ये ऑपरेशन सक्सेसफुल होगा, वरना ये टाइप एरर है। तो अब हम यहाँ पे दो काम कर सकते हैं। अगर हमें यहाँ पे स्ट्रिंग को कॉन्कैटिनेट करना है तो हम ए को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे, और अगर हमें मैथमेटिकली इसे सॉल्व करना है, प्लस करना है, तो हम इसमें बी को कन्वर्ट करेंगे इंट में। तो हम सबसे पहले बी को इंट में कन्वर्ट करते हैं और मैं इसे क्लोज करता हूँ और अगर मैं इसे सेव करके रन किया तो हमारे पास कोई भी एरर नहीं आई है, नो प्रॉब्लम। अब अब अगर हमें यहाँ पे स्ट्रिंग को कन्वर्ट नहीं करना है इंट में और अगर हमें स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन करना है तो हमें ए को कन्वर्ट करना पड़ेगा एस टी आर में। एस टी आर फंक्शन डालता हूँ और अब मैं अगर इसे सेव करके रन किया तो हमारे पास आंसर आएगा टेन और इलेवन, क्योंकि टेन हमारा इसका होल नंबर है। और उसके बाद हमारा ये प्रिंट स्टेटमेंट काम किया, print S T R A string है, उसके बाद हमारा इस प्रिंट स्टेटमेंट का आउटपुट आया इलेवन। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम कुछ और एरर्स के बारे में देखते हैं। हम यहाँ पे लिखते हैं प्रिंट सी। अगर मैं यहाँ सी लिखा तो आप गेस कीजिए आपके पास कौन सा एरर आएगा। तो ये देखिए हमारे पास एरर आया है name error, C is not defined. तो अगर हमें सी को डिफाइन करना है तो हम यहाँ पे सी को डिफाइन करते हैं, c is equal to ten. हम c is equal to ten किया, अब हमारे पास कोई भी एरर नहीं आएगी। ये देखिए हमारे पास कोई भी एरर नहीं आई। लेकिन अब अगर हम यहाँ c डिवाइडेड बाई ज़ीरो किया और अब हम अगर सेव करके रन किए तो हमारे पास कोई एरर आएगी? जी हाँ, हमारे पास एरर आएगी। हमारे पास एरर आएगी ज़ीरो डिवीज़न एरर। ये ज़ीरो डिवीज़न एरर क्यों आएगी? क्योंकि हम कोई भी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। अगर हम किसी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो वो एक इनलॉजिकल ऑपरेशन होगा और Python उस इनलॉजिकल ऑपरेशन को सपोर्ट नहीं करता। तो ये तो हो गई Runtime error. तो अभी तक हमने Runtime error को देख लिया और हमने कंपाइल टाइम एरर को देख लिया, लेकिन इसमें एक चीज़ कॉमन था कि हमें पता था कि इसमें एरर कहाँ पे आई है और हमें इसे सॉल्व करने भी आता था। अगर आपको कोई ऐसा एरर मिला जो आप सॉल्व ही ना कर पाए तो, तो ऐसा ही एरर आपके कई सारे मॉड्यूल अगर जब यूज़ करेंगे, आप आगे लेक्चर्स में मॉड्यूल चैप्टर में पढ़ेंगे और आप कई सारे मॉड्यूल्स यूज़ करेंगे और हर मॉड्यूल का अपना अपना अलग अलग एरर होता है और अपने एरर को सॉल्व करने का उनका अलग ही तरीका होता है। और आपको अगर वो ना पता हो तो, तो आपको जो उस सिचुएशन में करना है वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताने वाला हूँ। नेक्स्ट लेक्चर एक इंटरेक्टिव एक्सरसाइज होने वाला है। उसके बाद के लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको एरर सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपका क्या अप्रोच होना चाहिए उस एरर को लेके। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप कंपाइल टाइम एरर और Runtime error में कुछ नया सीखे होंगे। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.